दिजिटलसेवा.csc.gov.in वेबसाइट को ओपन करे और लॉग इन पर क्लिक करे अपना CSC ID, पासवर्ड और दिया गया कैप्चा कोड दर्ज करे और साइन इन पर क्लिक करे डैशबोर्ड में उपर सर्चबार में लोन सर्च करे निचे लोन बजार पर क्लिक करे लोन बजार प ओपन कर रहे है तो सवे फॉर्म भरना पड़ेगा उसके बाद लोन बजार पोर्टल आपके सामने इस तरह से दिखेगा अब मेनु बार में कार्ड के ऑप्शन में बजाज फिंसव इंस्टर EMI कार्ड पर क्लिक करे ग्रहक का मोबाइल नंबर दर्ज करे और सेंड ओटीप पर क्लिक करे ओटीपी दर्ज करे और वैलिड ओटीपी पर क्लिक करे ग्रहक का नाम जन्तिथी दर्ज करे पैंकार्ड ओप्शनल है और सब्मिट पर क्लिक करे ग्रहक द्वारा दिये गए मोबाइल नंबर पर आगे की प्रोसेस के लिए लिंक भेज दी जाएगी आगे सब्मिट करे, ग्राहक का पूरा नाम लिखे और प्रोसेस पर क्लिक करे, यहां ग्राहक की डिटेल आटोमेटिक फैच होके दिखेगी, जिसे अक्वार वेरिफाई कर ले और प्रोसेस पर क्लिक करे, यहां पर आपको EMI कार्ड में कितनी लिमिट मिलती है, वो आप देख सकते है, निचे, प्रोसेस पर वेरिफिकेशन पर क्लिक करे, अब आपको आपकी केवाईसी की सारी डिटेल दिखेगी, सब डिटेल कंप्लीट है तो कंफर्म पर क्लिक करे, इस पेज में आप देख सकते हैं, आपको दी गई लिमिट और कार्ड की वन टाइम फे 599 रुप्य पे क्लिक करे, आप UPI, debit card, credit card से payment कर सकते हैं, सक्सेसफुल पैमेंट होने के बाद आपको कार्ड की डिटेल दिखाई देगी, आप कार्ड को एक्टिव करने के लिए, active now पर क्लिक करे, consent box में क्लिक करे, और continue पर क्लिक करे, bank की डिटेल एड करे, bank verify होगी तो एक रुपया आपक के bank खाते में credit होगा, आपको E-mandate, successful register होने का message देखने को मिलेगा, आपका बजाज EMI card, successful active हो गया है, VLA को एक बजाज card successful process करने के 287 रुपय कमिशन मिलेगा, तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा, comment में जरूर बताए, वीडियो को लाइक करे, और चैनल को जरूर सब्सक्राइ करे, धन्यवाद